देखिए आज हम बनाने जा रहे हैं साबूदाने और आलू के पापड़। मैंने एक कप साबूदाना लिया है, उसके पापड़ बनाए हैं। देखिए ये कितने हल्के हैं और कितने, देखिए मेरी सारी उंगलियां इसमें दिख रही हैं, इतने पारदर्शी बने हैं, ट्रांसपेरेंट। बहुत ही जल्दी बन जाते हैं और बहुत ही जल्दी सूख जाते हैं। मैंने इसमें आपको सारे टिप और ट्रिक्स बताऊंगी, इस तरीके से आप इसको पापड़ को बना सकते हैं। मैंने सबसे पहले चार पाँच घंटे इसको साबूदाने को, एक कप साबूदाना लिया है, उसको चार पाँच घंटे के लिए मैंने इसको भिगो दिया था। और देखिए ये इस तरीके से ये मेल्ट गल चुका है पानी में। और मैंने दो आलू लिया है, इसको भी छोटे छोटे पीसों में कट कर लिया है। और इसको अब लेते हैं हम एक मिक्सी जार। साबूदाना हमारा अच्छी तरीके से भीग चुका है और हम इसमें मिक्सी जार में लौट लेते हैं। और इसमें एक कप ही जितना हमने साबूदाना लिया है इतना ही हम इसको पानी को डाल देते हैं और इसको पीस लेते हैं। इसका महीन पेस्ट भी पीस लेते हैं इस तरीके से। और देखिए हम इसको एक दूसरे बर्तन में लौट लेते हैं। और अब हम इसी जार में दो आलू जो हमने कट किए थे उसको भी हम पीस लेते हैं। इस तरीके से इसमें डाल देते हैं मिक्सी जार में। और इसी में हम एक कप पानी और डाल देते हैं और इसका भी एक महीन पेस्ट बना लेते हैं। देखिए हमारा ये पेस्ट बनके तैयार हो चुका है आलू का भी। और हम उसी में ट्रांसफ़र इसको कर देते हैं जिसमें हमने साबूदाना को पीस के रखा हुआ था। और इसको स्ट्रेनर पर रख देते हैं ताकि इसमें कोई आ, मोटा भाग ना रहे। और देखिए हमने इसमें लौट दिया है इसको और इसको इसको छान लेते हैं अच्छी तरीके से। देखिए इसमें कुछ भी नहीं निकला है, फिर भी एहतियातन के तौर पर हमने इसको छान लिया है। और अब हम इसमें एक चार कप पानी और डालते हैं। एक, दो, तीन। मिक्सी के जार में हमने पानी लौट लिया था ताकि उसमें जो भी पेस्ट है लगे वो लौट जाए। और ये हमने चौथा कप भी इसमें डाल दिया है। और इस तरीके से हम इसको मिला लेते हैं। और इसमें डालते हैं स्वाद के अनुसार नमक। नमक इसमें कम ही जाता है क्योंकि पापड़ बहुत हल्के हो जाते हैं, अगर तो तेज़ हो जाता है तो खाने में पापड़ अच्छे नहीं लगते। अब हमने एक चूल्हे पर कढ़ाई रख दी है। इस तरीके से मोटे दल का आप कोई भी बर्तन ले लें और इस इस तरीके से हमने इसको पेस्ट को इसमें डाल दिया है। साबूदाने और आलू को जो हमने पीस के रखा था इसको हम चलाते हैं ताकि नीचे लग भी ना पाए और अच्छी तरीके से ये इसमें कोई गुठली वगैरह ना बने। और देखिए हमने इसको पका रहे हैं, दस पंद्रह दस मिनट हो चुके हैं। इसको अच्छी तरीके से हमने अब पका लिया है। और देखिए ये कितना गाढ़ा हो चुका है।
इसमें सारे मैं आपको टिप वगैरह इसमें बताऊंगी किस तरीके से टिप और ट्रिक के किस तरीके से इसको आप पकाएं, आपको पकाने में कोई परेशानी ना हो। देखिए मैंने एक स्पैचुला लिया है। देखिए अब ये इसमें ये ड्रॉप जो है थोड़ा रुक रुक कर गिर रहे हैं। इसकी एक पहचान तो ये होती है, और अगर तेज़ी से गिरें तो उसमें अभी पक्का नहीं होता है। और एक दूसरा ट्रिप मैं ये बताती हूँ, एक प्लेट लेते हैं और उसमें कुछ बूंदें हमने ड्रॉप इसमें डाल लेते हैं, और ताकि देखिए इसमें ये फैल नहीं रहा। अगर ये फैल रहा होता है तो अभी हमारा पकने सही नहीं पक्का है। इस दूसरी पहचान मैंने आपको ये बता रही हूँ। अब तीसरी पहचान मेरी ये है, आपको बता रही हूँ कि एक मैंने ये चमचा लिया है इस तरीके का, और देखिए मैं इसमें चलाती हूँ और आपको बताती हूँ ये तीसरा तरीका क्या है। मैंने एक इसमें उंगली से लाइन बना ली है और देखिए ये लाइन आपस में नहीं जुड़ रही है, तो इसकी ये पहचान है कि ये हमारा पेस्ट तैयार है बनके। देखिए इस तरीके से मैंने कई धारियाँ बना ली हैं और बिल्कुल हमारी कोई भी धारी आपस में नहीं जुड़ रही होती। और देखिए चौथी पहचान आपको ये बता रही हूँ, देखिए हमारे इसमें बबल्स भी आ रहे हैं अच्छी तरीके से, बिल्कुल हमारा ये पक चुका है अच्छी तरीके से। अब हम इसमें थोड़ा सा और फ्लेवर डालने के लिए थोड़ी सी आप इसमें जीरा एक चम्मच डाल दें और इसमें चिली फ्लेक्स वगैरह भी डाल सकती हैं। अगर आप सेंधा नमक भी डाल सकती हैं इसमें और सफ़ेद नमक भी इसमें डाल सकते हो। रमज़ान में ये पापड़ बहुत ही अच्छे लगते हैं। और देखिए अब मैंने इसमें ये शील्ड बिछा दी है और इस तरीके से ये थोड़ा सा ठंडा हो चुका है और मैंने इसमें चमचे की सहायता से इसको पापड़ को डाल रही हूँ। और मैंने एक चूड़ी भी ली है उसके तरीके से उसमें भी डाल रही हूँ ताकि इसका शेप और अच्छा आए। आप इसको पंखे में भी कमरे में सुखा सकती हैं अगर आपको धूप नहीं आती है आपके घर में। धूप में जल्दी सूख जाते हैं और कमरे में बहुत कुछ देर लगती है, एक दिन में ही सूख जाते हैं। और देखिए ये कितने बहुत ही हल्के सूख चुके हैं और बहुत ही हल्के हैं। इसको एक हवा फूंक मारो तो ये उड़ सकते हैं। और देखिए कितना ये हाथ भी मेरी सा, सारी उंगलियां इसमें नज़र आ रही हैं, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हैं। एक कप साबुत दाने में बहुत सारे पापड़ बन जाते हैं, ढेरों पापड़ इसमें तैयार हो जाते हैं। और देखिए मैंने कढ़ाई रख दी है और मैं इसको फ्राई कर लेती हूँ अच्छी तरीके से। और देखिए ये हमारे फ्राई हो चुके हैं और इसका साइज़ भी बड़ा हो रहा है। इसी तरीके से मैं और भी पापड़ को फ्राई कर लूँगी इस तरीके से। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हो और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आप देख सकें। देखिए मैंने सारे पापड़ इस तरीके से फ्राई कर लिए हैं।
सच मानिए ये बहुत ही अच्छे बनते हैं और रमज़ान में बहुत ही अच्छे लगते हैं। आप इसको किसी भी टाइम इसको बनाकर खा सकते हैं। अपने गेस्ट वगैरह को भी खिलाएं और उसमें भी शेयर मेरे पापड़ को शेयर करें। मैंने और तरीके की भी अपने चैनल पर पापड़ बनाने का तरीका बताया है। मैंने चावल के पापड़ बनाए हैं, मैदे के पापड़ बनाए हैं और साबूदाने के भी पापड़ हैं। आप प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर देखें और फॉलो करें। अगर मेरा चैनल ज़रा सा भी अच्छा लगता है तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करना और कमेंट्स करना कि मेरे पापड़ आपको कैसे लगे। देखिए बिल्कुल हाथ में लेकर ऐसे हो रहे हैं जैसे बिल्कुल कुरकुरे हैं ये, और बहुत ही जल्दी हाथ में लेकर टूट रहे हैं ये।